सबी सम्मानिस साथियों को नमस्कार मैं आपका दोस्तानिस बिंद स्वागत करता हूँ आपका अपने चैनल बिंद जाती की बात में मित्रों जब हम लोग पढ़ते थे और क्लास में जाने से पहले जब प्रेयर होता था प्रात्ना होता था तो हम दो लाइन की पंक्तियों से अपने प्रेयर को सुरू करते थे और कहते थे वह सक्ति हमें दे दयानी दे करतब्य मार्ग पर डट जाए जिस तेश जाती में जनम लिया बलिदान उसी पर हो जाए यानि की हम लोग कहते थे कि हे दया की निती भगवान हमें ऐसी सक्ति दे कि हम लोग अपने करतब्य पर डट के खड़ा रहें और जिस जाती और जिस देश में जनम लिया हैं उसके लिए बलिदान हो जाएं यानि कि हम लोग भगवान से परातना किया हैं कि हे इस्वर हम ऐसी सक्ति दो कि अपने देश और अपने जाती के लिए बलिदान भी देना पड़े तो हम लोग बलिदान दे दे मगर अगर आज उसी जाती के लिए अगर हम लोग कुछ नहीं किये तो वह भगवान के सामने किया हुआ प्रात्ना बेकार है और भगवान के नजरों में हम जूटे साबित हो जाएंगे इसलिए सभी बिंदवायों से निवेदन है कि हम आप सब को बताने वाला हूं कि इस पंक्तियों से हमें बहुत कुछ सीखने को मिला है और अपने जाती से इतना प्रेम करना है कि खुद पंक्तियों में लिखा गया है कि अपने जाती के लिए बलिदान भी होना पड़े तो बलिदान हो जाएंगे मित्रो इस पंक्ति के पहले सब्दों में देश का जिक्र है यानि कि आप हिंदुस्तानी है अगर आप कहीं जाते हैं तो कोई व्यक्ति आपसे कहता है कि पाकिस्तान आपका पडोसी देश है और पाकिस्तान को हिंदुस्तान का भाई कहा जाता है इसलिए आप पाकिस्तानी है तो आपको कैसा लगेगा आपके इस तरीर में आग लग जाएगी और वहाँ पर जो व्यक्ति ऐसी भासा बोलेगा उसको आप मारेंगे इतना तो मैं किलियर कर दे रहा हूँ कि आप उसको एकाद दो थपर और एकाद दोला जरूर मारेंगे क्योंकि आप हिंदोस्तानी है और लिखा गया है कि अपने देश अपने जाती के लिए बलिदान होने के लिए लिखा गया है फिर अगर व्यक्ति को आपकी पहचान पकिस्तान से बताएगा तो आप उसके लिए यही करेंगे मित्रो ठीक उसी पंक्ति में आगे के सब्दों में लिखा गया है कि जिस जाती यानि कि जाती पर भी बलिदान होने के लिए लिखा गया है यानि कि जो व्यक्ति आपकी पहचान किसी अन्य जाती से बताते हैं तो अब आपको क्या करना चाहिए जो आप पाकिस्तान सब्दों सुनके उस व्यक्ति का करने वाले होते है मित्रो असपष्ट सब्दों में लिखा गया है भगवान की प्रात्ना में लिखा गया है कि अपने जाती और अपने देश के लिए बलिदान होने के लिए लिखा गया है मित्रो किसी भी व्यत्ती की पहचान उसके पिता से होती है उसके पडोसी से नहीं इसलिए सबी स्वजाती बिंद भाईयों से मेरा एक ही बिंदी है एक ही आग्रा है कि वे अपना समने बिंद ही लगाएं किसी जूटे, फरेबी, बैमान, लुटेरे, मकार हीन मान सकता वाले लोगों के चकर में ना परें और अपना जाती ना बदलें मित्रो बड़े ही कड़वी बात है कि अपना जाती बदलना यानि कि अपना बाप बदलना तो अपना बाप न बदलें अपने जाती की विरासत को समाल के रखें क्योंकि ये आपकी धरहर है आपके पुरवजों ने आपको दिया है और अपने पुरवजों की धरहर को इस तरह से मिठी में मिलाना आपका काम नहीं है आपके बाप दादा आपके पुर्वजों की विरासत को समालना जिस तरह से आप उनके धन दोलत और जवेंजाजात की विरासत को समालते हैं उसी तरह से उनके नाम की विरासत को समालना है दूसरों के चक्र में नहीं पढ़ना है और ज बोस्ता निसे प्रिंद मिलेंगे किसे नाई वीडियो साथ तब सके लिए जापिने रहाएं